Hello friends, welcome back to my YouTube channel Indian vlogger sushma के चैनल में आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ये यहाँ पे मैंने लाल मिर्च लिया हुआ है, जो कि ये लगभग इसकी क्वांटिटी वन के जी है। तो इसको मैं अभी धुल ली हूँ और धुलने के बाद इसका जो होता है ऊपर का शीरा, इसको मैं काट लूँगी। और काटने के बाद जो इसके अंदर जो बीज होते हैं उसको मैं ये नाइफ़ की सहायता से इसको निकाल लूँगी, या फिर आप फोक की सहायता से पीछे जो स्पून नहीं होते चम्मच, उसके पीछे के भाग से भी आप निकाल सकते हो। तो यहाँ मैं चाकू ली हूँ, तो इसको निकाल के अच्छे से झाड़ लेती हूँ ताकि पूरा अंदर से ये अच्छे से निकल जाए और ये खाली हो जाए। तो इसी तरीके से मैं फ्रेंड्स अपने जितने भी हैं ये सारे मतलब मिर्च जो हैं इसको मैं सब निकाल दूँगी। अगर फ्रेंड्स अगर आपको मेरा ये आज का वीडियो अच्छा लगेगा मिर्च का अचार, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और कमेंट बताइएगा कि, कि मेरा ये अचार आप लोगों को कैसा लगा, इसकी रेसिपी कैसी लगी आपको। तो यहाँ पे देखिए मैंने सारे मिर्च जो है उसको मैंने खाली कर दिया है, इसके सारे अंदर के बीज को निकाल कर। तो
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
तो फ्रेंड्स मैंने सारे बीज को निकाल दिया। अब इसको मैं छत पे ले आई हूँ, एक साफ कपड़े में इसको अच्छे से एक एक करके इसको मतलब बिछा दूँगी और रख दूँगी ताकि इसमें धूप अच्छे से लग जाए और इसका जो मॉइस्चराइजर पानी वगैरह जो लग रहा है वो और इसको भी धूप में हम सुखा लेंगे, हल्का, ज़्यादा नहीं, कम से कम एक घंटे के लिए। फिर उसके बाद इसके मसाले के लिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे सौंफ लिया है। इन लोगों को ज़्यादा मतलब इसको ज़्यादा भूनना नहीं है, हल्का सा करना है, कम से कम पाँच दस मिनट, पाँच मिनट के लिए मतलब धीमी आंच पर। तो इसके बाद ये हमारा हो गया सौंफ। इसके बाद मैं जीरा ले लूँगी, जीरा भी कम से कम पचास ग्राम है और सौंफ भी हमारा पचास ग्राम है। तो इस सबको भी अच्छे से भूज लूँगी। और बारी आती है हमारी साबुत धनिया की, इसको भी मैं मध्यम आंच में भूज लूँगी। ये लगभग साबुत धनिया मेरा भी कम से कम सौ ग्राम है और मेथी दाना भी ले लूँगी, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा ही, पच्चीस ग्राम। और यहाँ पे मैं पीली सरसों है, इसको भी भूज लूँगी, इस कम से कम ये भी है सौ ग्राम। तो इन सब मसालों को भूज कर फिर इसको मिक्सी में पीस लेंगे, ये देखिए। और फिर उसके बाद अब बारी आती है स्टफिंग करने की। तो हमारा मिर्च धूप में, और यहाँ पे लहसुन भी लिया है मैंने, और इसको जो इसका बीज था इसको भी अच्छे से मैंने थोड़ा सा मिक्सी में दो राउंड चला दिया है। और सरसों ऑयल ले लेंगे और फिर नमक लगेगा और हल्दी।
तो हमें एक बड़ा बर्तन लेना है जिसमें सारे मसालों को हम मिक्स कर लें। तो यहाँ पे हमारे भुजे हुए सारे मसाले थे और वो जो बीज था उसको ले लेंगे। और यहाँ पे लहसुन कम से कम एक पाव रहना चाहिए। हमारा एक किलो मिर्च के अचार में एक पाव लहसुन होना चाहिए। इसको भी अच्छे से मैंने पीस लिया था सिलबट्टे पर ही, क्योंकि मिक्सी में नहीं अच्छे से हो पाता है, इसमें ज़्यादा बारीक हो जाता है, पेस्ट जैसे बन जाता है, इसलिए मैंने इसको सिलबट्टे पे। और यहाँ पे मैं ये हल्दी पाउडर ली हूँ, तो ज़्यादा नहीं, तीन चम्मच हल्दी पाउडर लेना है हमें। और नमक थोड़ा ज़्यादा ही डालेंगे, उतना भी ज़्यादा नहीं, मतलब ऐसा हो जिससे कि नमक का स्वाद लगे, ना ज़्यादा हो ना कम हो, तो स्वाद के अनुसार ही। और ये हमने सरसों का तेल भी ले लिया और फिर अब फ्रेंड्स इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। तो इसको अच्छे से मसल मसल कर मिक्स करना है ताकि हमारे जितने भी मसाले हो, लहसुन, तेल, हल्दी सब अच्छे से मिक्स हो जाए। तो अब बारी आती है इसको मिर्च में भरने की। तो ये देखिए हमारा मिर्च, अब इसमें हम सारे मिर्च जितने हैं सब इसको हम अच्छे से दबा दबा कर भरेंगे इसमें, ताकि हमारा मसाला जो है वो अंदर तक अच्छे से चला जाए।
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने एक डिब्बा लिया है एकदम साफ़ सुथरा, इसको भी धूप में सुखा लिया था। फिर इसमें मैंने नमक और थोड़ा सा तेल डालकर हिला लिया और फिर इसमें मैंने अपने सारे मिर्च को भर लिया। अब इसको मैं धूप में दिखाऊंगी कम से कम पाँच छः दिन, तो फिर ये हमारा रेडी हो जाएगा अचार खाने लायक। तो फ्रेंड्स मैं आपसे फिर से मिलती हूँ नए ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।